हेलो, कैसे हैं? आज फिर मैं आप लोग के साथ student elite पे राज्यसभा का दूसरा पार्ट लेकर आया हूं और इस पार्ट से जो भी बनने वाले प्रश्न होंगे आप लोग के साथ मैं डिस्कस करूंगा। और आज के सेशन से राज्यसभा से आने वाले जो भी प्रश्न होंगे आपके एक दिवसीय परीक्षा में, आप आसानी से उसे हल कर सकते हैं। तो आज चलिए, आज का सेशन का पहला प्रश्न होगा। पहला प्रश्न है आपका, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो मैंने चर्चा किया होगा कि राज्यसभा का सभापति है ना, राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होते हैं, उपराष्ट्रपति होते हैं। और मैं बता दूं कि है ना, वो भारत में एक उपराष्ट्रपति होंगे, अनुच्छेद 63 में बोला गया, अनुच्छेद 63 में बोला गया है। और अनुच्छेद 64 में यह भी बोला गया है कि राज्यसभा के जो सभापति होंगे वो भारत के उपराष्ट्रपति होंगे, भारत के उपराष्ट्रपति होंगे। और मैं यहां यह भी चर्चा कर दूंगा कि राज्यसभा को जो सभापति होंगे वे भारत के उपराष्ट्रपति तथा भारत के उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा का सदस्य सॉरी सभापति होंगे, अनुच्छेद 89 में कहा गया है। तो आप बता सकते हैं कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो मैं बता दूं, मैंने बताया होगा, मैंने चर्चा किया होगा है ना पिछले वाले वीडियो में कि राज्यसभा का जो सदस्य, जो राज्यसभा का जो उपसभापति होते हैं, उपसभापति होते हैं या सभापति होते हैं, सॉरी सभापति होते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। और भारत के उपराष्ट्रपति जो होते हैं राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। तो आप बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति का चुनाव कौन करता है? तो है ना, बता सकते हैं कि मैंने कल भी चर्चा किया कि राज्यसभा के जो सभापति होते हैं, कहने का मतलब है भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव राज्यसभा है ना, राज्यसभा के और लोकसभा के तथा है ना राज्यों से संबंधित विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य के द्वारा किया जाता है। तो आप बता सकते हैं कि है ना लोकसभा, राज्यसभा तथा राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य के द्वारा है ना सभापति यानी उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होंगे। और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
अगला प्रश्न है राज्यसभा का सभापति, है ना, बस वही क्वेश्चन को क्या कर रहा है, बार बार घुमा रहा है। देखिए राज्यसभा का सभापति स्टेटमेंट पढ़िए। पहला ऑप्शन कहता है कि राज्यसभा सदस्यों द्वारा चुना जाता है, चलिए, है ना। दूसरा पढ़ते हैं कि लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्यों द्वारा संयुक्त रूप से चुना जाता है। दूसरा है आपका, है ना, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होते हैं, इनमें से कोई नहीं। देखिए क्या है, राष्ट्रपति तो नियुक्त करते नहीं है, है ना, ये क्या राज्यसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, ये गलत है, है ना। पहला ऑप्शन भी आपका गलत है। कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के सदस्य ना होकर के लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य के द्वारा, है ना, चुना जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होंगे। और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता, है ना, देखिए यहाँ क्या है आपका एक कीवर्ड दिया गया है, असदस्य द्वारा की जाती है। असदस्य कहने का मतलब है, है ना, असदस्य कहने का मतलब है कि उस सदन का सदस्य नहीं होते हैं, उस सदन का सदस्य नहीं होते हैं। उस सदन का सदस्य कहने का मतलब यह होता है कि भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं, सिर्फ और सिर्फ, है ना, भारत के उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति होंगे और उपराष्ट्रपति जो होते हैं राज्यसभा का सदस्य नहीं होते हैं, वे सभापति के रूप में कार्य करते हैं। तो आप बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति की अनुपस्थिति में राज्यसभा का कार्य संचालन कौन करता है? तो मैं बता दूं कि राज्यसभा के सभापति के अनुपस्थिति के, है ना, अनुपस्थिति के समय, है ना, उपसभापति, है ना, उपसभापति के द्वारा किया जाता है। बता दें कि अनुच्छेद 89 के सब क्लाउज नंबर 2 में यह कहा गया है कि यदि राज्यसभा के सभापति अनुपस्थित होते हैं तो उपसभापति राज्यसभा के कार्यों का संचालन करते हैं। तो चलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होंगे। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन कौन करता है? तो मैं बता दूं कि राज्यसभा के उपसभापति का जो निर्वाचन होते हैं राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा ही किया जाता है, राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा ही किया जाता है। तो आप बता सकते हैं ऑप्शन number B, option number B आपका सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, क्या राज्यसभा का सभापति संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कर सकते हैं? तो मैंने ज्वाइंट, है ना, ज्वाइंट सेशन के बारे में मैंने खूब चर्चा किया होगा जब मैं, है ना, राष्ट्रपति शायद पढ़ा रहा होगा तब उस समय कि अनुच्छेद 108, अनुच्छेद भारतीय संविधान के अनुच्छेद 108 में यह कहा गया है कि यदि कोई विधेयक या यदि कोई, है ना, बिल पे राज्यसभा और लोकसभा के बीच, है ना, राज्यसभा और लोकसभा के बीच यदि क्या हो, मतभेद हो, तो अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा संयुक्त अधिवेशन राज्यसभा और लोकसभा को लोकसभा में ही बुलाया जाता है। और क्या होता है, अनुच्छेद 118 के तहत, अनुच्छेद 118 के तहत उसका जो अध्यक्षता होता है, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, ना कि राज्यसभा के अध्यक्ष करते हैं। तो आप बता सकते हैं, प्रश्न पढ़िए और बताइए आंसर क्या होगा। क्या राज्यसभा का सभापति संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन करते हैं? हाँ, नहीं। लोकसभा के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में जब लोकसभा अध्यक्ष असमर्थ हो, है ना, सब का सब स्टेटमेंट क्या है यहाँ गलत है, है ना, क्या है, गलत है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होंगे, नहीं, है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के द्विवर्षीय चुनाव की अधिसूचना कौन जारी करता है? कहने का मतलब मैंने बताया होगा कि राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। क्या है? अस्थायी सदन है। और अस्थायी सदन में सदस्यों की जो टर्म होते हैं, कार्यावधि जो होते हैं, बताया जाए वो 6 वर्षों के लिए चुने जाते हैं। राज्यसभा के सदस्य 6 वर्षों के लिए चुने जाते हैं, लेकिन प्रत्येक 2 वर्ष के बाद, प्रत्येक 2 वर्ष के बाद 1/3 सदस्य, है ना, 1/3 सदस्य, है ना, आपका रिटायरमेंट होते हैं, सेवानिवृत्त होते हैं, और इसकी जो सूचना होती है, इसकी अधिसूचना जारी, है ना, सभापति के द्वारा किया जाता है, राज्यसभा के सभापति के द्वारा किया जाता है। तो आप बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, है ना। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन होता है। तो बहुत सिंपल से प्रश्न है, बता सकते हैं आप लोग, है ना। मैं इस पर कोई डिस्कस नहीं करूंगा, बार बार मैंने, है ना, कर रहा हूं। तो आप बता सकते हैं कि लोकसभा तथा राज्य विधानसभा के सदस्यों, है ना, सदस्यों के द्वारा, है ना, राज्यसभा के है ना, निर्वाचित है ना, क्या है, निर्वाचित सदस्यों के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर। और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो जब मैं उपराष्ट्रपति बता रहा था तो मैंने बताया होगा, आप यहां से दिमाग लगाइए, है ना, थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है, थोड़ा सा आप सोचिए, सोचने वाला प्रश्न है कि राज्यसभा के जो सभापति होंगे कौन होंगे? भारत के उपराष्ट्रपति होंगे। और जब मैंने उपराष्ट्रपति जब मैं पढ़ा रहा था तो मैं बताया हूं कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति के रूप में सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को, है ना, बनाया गया था स्वतंत्र भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति। तो राज्यसभा के भी प्रथम सभापति कौन होंगे? तो एस राधाकृष्णन यानी सर्वपल्ली राधाकृष्णन होंगे। तो आप बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर होंगे और है ना, ऑप्शन नंबर बी। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के संदर्भ में, है ना, निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? तो मैंने राज्यसभा में बहुत सारी बातें कल चर्चा किया हूं, आप बता सकते हैं, है ना, कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है। तो आप देखिए कि इसके 1/3 सदस्य प्रति 2 वर्ष, है ना, अवकाश प्राप्त करते हैं। ये तो स्टेटमेंट आपका सही लग रहा है, सही बात है। इसके आधे सदस्य प्रति 2 वर्ष अवकाश प्राप्त करते हैं, ये तो आपका स्टेटमेंट एकदम गलत है, है ना, कि आधा नहीं, है ना, प्रत्येक 2 वर्ष पर 1/3 सदस्य रिटायर होते हैं। और इसके आधे सदस्य प्रति 3 वर्ष की अवकाश प्राप्त करते हैं, ये भी आपका गलत है, है ना। इसके 1/3 सदस्य प्रति 3 वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं, ये भी आपका गलत स्टेटमेंट है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि इसके 1/3 सदस्य प्रति 2 वर्ष में क्या होते हैं, रिटायर्ड हो जाते हैं, अवकाश प्राप्त कर लेते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है? एकांतिक कहने का मतलब है कि राज्यसभा की शक्तियों के बारे में मैं चर्चा करूं। जब मैं राज्यसभा जब मैं पढ़ाऊंगा आप लोग को, है ना, तो मैं बताऊं कि राज्यसभा का कौन कौन सा कार्य है, है ना। तो मैं यहां भी डिस्कस कर दूं आप लोग के साथ कि राज्यसभा, है ना, राज्यसभा का दो ऐसे महत्वपूर्ण कार्य है जो माने जाते हैं। बताया जाए कि अनुच्छेद 312 के तहत, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 312 के तहत यह कहा गया है कि राज्यसभा का यह अधिकार है कि भारत में अखिल भारतीय भारतीय सेवा में, है ना, सृजन कर सकती है, उसकी नए अखिल भारतीय सेवा की सृजन कर सकती है और है ना उसमें उसकी सीटों की बढ़ोतरी कर सकती है। दूसरा आपका कार्य, महत्वपूर्ण कार्य राज्यसभा का बताया गया है अनुच्छेद 249। अनुच्छेद 249 में यह कहा गया है कि यदि कोई विषय, है ना, यदि कोई राज्य का विषय ऐसा लगता हो, है ना, ऐसा लगता हो कि उसे राज्य विषय के सूची पे, है ना, लाया जाए तो उस पे 2/3 बहुमत से पारित कर, है ना, उसे राष्ट्र के लिए उसे अधियाचित किया जा सकता है। तो आप बता सकते हैं इसमें कि निम्नांकित में से कौन सा राज्यसभा की एक एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है, है ना। देखिए पहला ऑप्शन है अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन। मैंने क्या बोला अभी, अखिल भारतीय सेवाओं की सृजन, अनुच्छेद 312 भारतीय संविधान के अनुच्छेद 312 के तहत कहा गया है, 312 के तहत कहा गया है, है ना। आकस्मिक रिक्ति में भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, है ना, ये तो अनुच्छेद 65 कहता है, अनुच्छेद 65 कहता है, है ना। ये सब आपका स्टेटमेंट क्या है, गलत है। किसी राज्य की विधान परिषद की समाप्ति, विधान परिषद की समाप्ति आपका विधान राज्य के, है ना, जब मैं सीएमओ जब पढ़ाऊंगा, जब भाग 6 जब मैं पढ़ाऊंगा, राज्य के शासन के बारे में चर्चा करूंगा, तो मैं बताऊंगा कि भारत में कितने राज्यों में विधान परिषद है और कितने राज्यों में नहीं है, विधान परिषद का गठन कैसे किया जाता है, उसका कार्य क्या है, उसका क्या महत्ता है, सब मैं बताऊंगा, है ना। फिलहाल अभी देखते हैं कि पहला ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन, अखिल भारतीयों, option number A, option number A सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसके संबंध में राज्यसभा को लोकसभा की अपेक्षाकृत अधिक अधिकार प्राप्त है? कहने का मतलब है कि राज्यसभा से ज्यादा है, राज्यसभा को लोकसभा से ज्यादा अधिकार किस विषय पर, किस मैटर पर सबसे ज्यादा क्या है, है ना। तो आप बता सकते हैं, मैंने अभी तुरंत चर्चा किया हूं, तो आप जल्दी से ऑप्शन को क्या कीजिए, है ना, टिक कीजिए। चलिए अब पढ़ते हैं ऑप्शन नंबर ए, धन विधेयक, है ना। धन विधेयक के बाद में, है ना, धन विधेयक मैं बता दूं कि सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में क्या किया जाता है, धन विधेयक पेश किया जाता है, और धन विधेयक है या नहीं इसका निर्धारण लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। अनुच्छेद 110 में इसकी चर्चा की गई है, धन विधेयक की चर्चा अनुच्छेद 110 में कही गई है। अब है आपका है ना, धनेतर विधेयक। धनेतर विधेयक कहने का मतलब धनेतर विधेयक वित्त विधेयक का ही एक दूसरा नाम है धनेतर विधेयक। और वित्त विधेयक की बात यदि कही जाए तो अनुच्छेद 117 में भारतीय संविधान के में चर्चा किया गया है। बताया जाता है कि सभी धन विधेयक वित्त विधेयक हो सकते हैं, लेकिन सभी वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं हो सकते हैं। मैं जब है ना मैं पढ़ाऊंगा, सब मैं पढ़ाऊंगा डिटेल में। दूसरा है आपका है ना, नई अखिल भारतीय सेवाओं का गठन करना। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होंगे, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राज्यसभा को कौन से ऐसे अन्य अधिकार प्राप्त है जो लोकसभा को नहीं प्राप्त है? तो मैंने क्या बताया कि अखिल भारतीय सेवा में हर सृजन करना, उसकी पदों को बढ़ाना, किसी भी विषय को राज्य सूची से लाकर है ना राष्ट्रीय महत्व का घोषित करना, अनुच्छेद 249, ये सिर्फ और सिर्फ कौन कर सकते हैं? राज्यसभा में ही हो सकते हैं। राज्यसभा के 2/3 बहुमत से पारित कर करके किया जा सकता है। इसमें लोकसभा की कोई है ना कोई भूमिका नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा की भूमिका होती है। तो आप बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर है ना, देखिए ऑप्शन नंबर 1 आता है कि राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करना। मैंने बताया होगा कि अनुच्छेद है ना आर्टिकल आपका 249 कहता है ना। दूसरा है अखिल भारतीय सेवा स्थापित करने के लिए अधिकार संघ सरकार को देना, ये आपका अनुच्छेद क्या कहता है? अनुच्छेद 312 कहता है। तो अब बताइए ये दो है, है ना, तो उपयुक्त में से दोनों, उपयुक्त में से दोनों ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर होंगे। और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका नई अखिल भारतीय सेवाएं है ना स्थापित करने की दृष्टि से विशेष महत्व है। तो बता सकते हैं सिर्फ और सिर्फ मैंने बताया कि ये सभी बातें अखिल भारतीय सेवाएं है ना, राष्ट्रीय महत्व की बातें, अनुच्छेद 249, अनुच्छेद 312 की बात सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में ही प्रस्ताव लाए जा सकते हैं और राज्यसभा से ही इसे 2/3 बहुमत से पारित किया जा सकता है। तो आप बता सकते हैं कि कौन सा होगा, है ना। लोकसभा के प्रस्ताव का ये आपका गलत है, है ना। संसद है ना, संसद के प्रस्ताव का ये भी गलत है। संसद कहने का मतलब लोकसभा और राज्यसभा और राष्ट्रपति सभी का मिलाकर संसद हो सकते हैं। दूसरा है विधानसभाओं के प्रस्ताव का ये भी गलत है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी आपका है राज्यसभा के प्रस्ताव का। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है संविधान का अनुच्छेद 312 राज्यसभा को निम्नलिखित में से किसका अधिकार प्रदान करता है? तो आप खुद ब खुद बता सकते हैं। प्रश्न को आने से पहले हमने खूब डिस्कस किया अनुच्छेद 312, अनुच्छेद 249 मैंने खूब डिस्कस किया हूं, आप खूब बता सकते हैं, खुद ही बता सकते हैं कौन होगा। तो एक या अधिक अखिल भारतीय सेवा का सृजित करना। चलिए ऑप्शन है, और राज्य सूची के विषयों को कानून बनाना, है ना। चलिए वो तो हो नहीं सकता, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, केंद्रीय संसद राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है यदि, यदि क्या भाई, है ना। तो अभी मैंने बताया कि राज्यसभा में इसे क्या किया जाएगा, पारित किया जाएगा, राज्यसभा में प्रस्ताव लाया जाएगा, और यदि राज्यसभा के कुल सदस्यों का 2/3 बहुमत से यदि पारित हो सकता है तो वह क्या हो जाएगा, पारित हो जाएगा। तो आप बता सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन होगा, राज्यसभा उपस्थित सदस्यों को 2/3 है ना विशेष बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करे, है ना। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला है कि राज्यसभा धन विधेयक पर अपनी सहमति कितने दिनों तक रोक सकता है। कहने का मतलब है राज्यसभा यदि, लोकसभा यदि धन विधेयक पारित करता, पेश करता और धन विधेयक को लोकसभा से राज्यसभा में यदि भेजता है पारित के करने के लिए, तो यदि लोकसभा 14 दिन तक अपनी सहमति यदि नहीं देती है, 14 दिन तक यदि वो अपने पास रख लेती है, लौटाती नहीं है, तो उसे, है ना, पारित मान लिया जाता है। तो आप बता सकते हैं कौन सा ऑप्शन होगा, option number A, option number A आपका सही आंसर होगा, 14 दिन। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उस पर किसी समय सीमा में कार्य संपादन ना कर सके। तो मैंने अभी बताया हूं कि यदि लोकसभा किसी विधेयक को राज्यसभा यदि भेजती है तो राज्यसभा यदि 14 दिन तक, है ना, 14 दिन तक यदि वह, है ना, कोई अपना डिटेंशन नहीं देती है तो उसे पारित मान लिया जाता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न होगा आपका, है ना, राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय से लौटा दिए जाते हैं, है ना। फिर वही प्रश्न आए हैं, है ना, आपका 14 दिन, 14 दिन। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा को भंग करने में कौन सक्षम है। तो मैं बता दूं कि राज्यसभा, मैंने बताया होगा कि राज्यसभा एक उच्च सदन है, है ना, उसे कभी भंग नहीं किया जा सकता है, है ना। मैंने बताया होगा कि राज्यसभा 1952 से लेकर के आज तक के निरंतर कार्यरत हैं, है ना। और लोकसभा सॉरी राज्यसभा को भंग करने के लिए किसी ना तो लोकसभा, ना तो राष्ट्रपति, ना तो उपराष्ट्रपति, किसी का भी, है ना, अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। राज्यसभा कभी भंग नहीं किया जा सकता है, है ना। तो इसमें क्या होगा, है ना, ये भी आपका ऑप्शन गलत है, है ना, ये भी आपका राष्ट्रपति गलत है, संसद के संयुक्त सत्र ये भी गलत है। आपका ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस परिस्थिति के अंतर्गत राज्यसभा को भंग किया जा सकता है? तो मैं बता दूं, अभी मैंने बताया कि राज्यसभा को कोई भी परिस्थिति हो, चाहे जो भी हो जाए, है ना, जो भी हो जाए, तूफान आ जाए, आंधी आ जाए, कोरोना आ जाए, कुछ भी आ जाए, है ना, कभी भी राज्यसभा भंग नहीं होता है। ना तो राष्ट्रपति कर सकते हैं, ना तो उपराष्ट्रपति कर सकते हैं, नहीं तो कोई, है ना, संसद का कोई सत्र, जो भी कुछ हो, कुछ नहीं होगा, किसी भी परिस्थिति में नहीं होंगे। तो इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर। और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राज्यसभा एक अस्थायी सदन होने के कारण इसके, है ना, 1/3 सदस्य प्रति 2 वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। ये आपका करेक्ट स्टेटमेंट है, है ना, ये आपका गलत है, ये भी गलत, ये भी आपका गलत है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होंगे, ए आपका सही आंसर होंगे। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राज्यसभा के सदस्यों को, है ना, नामित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? तो मैंने बताया होगा कि राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का जो अधिकार बताया जाए, है ना, तो है ना, किसे दिया जाता है? तो राष्ट्रपति को दिए जाते हैं। और मैं बता दूं कि यदि अनुच्छेद की बात कही जाए तो अनुच्छेद 80 के सब क्लाउज नंबर 3 में कहा गया है कि राष्ट्रपति के द्वारा, है ना, राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में, कहा ना, अनुच्छेद 80 के सब क्लाउज 3, है ना, अनुच्छेद 80 के सब क्लाउज 3 में यह व्यवस्था किया गया है कि राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा 12 सदस्यों का मनोनयन किया जाएगा और वे जो मनोनयन किए जाने वाले सदस्य आपका, है ना, खेल, सांस्कृतिक, आपका कला, विज्ञान, साहित्य इत्यादि से क्या हो, है ना, आपका उत्कृष्टता प्राप्त व्यक्ति को राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। तो आप बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, राष्ट्रपति के द्वारा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, है ना। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए कला, साहित्य, विज्ञान आदि क्षेत्रों से 12 सदस्यों को मनोनीत करने की, है ना, व्यवस्था भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो मैंने अभी बताया कि, है ना, अनुच्छेद 80 के सब क्लाउज 3, या तो 80 के सब क्लाउज 3 ना भी रहे तो अनुच्छेद क्या होगा, 80 होगा, है ना। आपका option number C आपका सही आंसर है। अब जब अनुच्छेदों की बात आ गई है तो मैं हर एक अनुच्छेद आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो पहला आपका ऑप्शन है अनुच्छेद 324। अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 324 में कहा गया है कि निर्वाचन, है ना, निर्वाचन आयोग, भारत में एक निर्वाचन आयोग होंगे, निर्वाचन आयोग की चर्चा की गई है, है ना, निर्वाचन आयोग की चर्चा की गई है, है ना, निर्वाचन आयोग, आयोग की चर्चा है, आयोग की चर्चा की गई है। देखिए, है ना, अनुच्छेद 265, अनुच्छेद 265 क्या कहता है? अनुच्छेद 265 कहता है कि भारत सरकार या सरकार, किसी का सरकार हो, है ना, कोई नया कर, है ना, नया कर कहने का मतलब टैक्स, टैक्स बिना सांसद के अनुमोदन के नहीं लगा सकते हैं, है ना। नए करों की, है ना, मैं यहां लिख देता हूं, है ना, नई करों की, नई करों की, है ना, व्यवस्था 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 जो होगा, है ना, संसद के अनुमोदन से होगा। किसके अनुमोदन से, है ना, संसद के अनुमोदन से, संसद की अनुमोदन से किए जाएंगे, है ना। और ऑप्शन नंबर, है ना, सी आपका अनुच्छेद 80 के बारे में मैंने बताया होगा कि राष्ट्रपति के द्वारा, है ना, राष्ट्रपति के द्वारा 12 सदस्यों का राज्यसभा में, है ना, राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में, है ना, राज्यसभा में 12 सदस्यों का, है ना, 12 सदस्यों का राज्यसभा में 12 सदस्यों का, 12 सदस्यों का मनोनयन, है ना, मनोनयन आपका कला संस्कृति। और जब अनुच्छेद 120 की जब मैं चर्चा करूं तो अनुच्छेद 120 कहता है कि सदन में, संसद में या तो लोकसभा हो या तो राज्यसभा हो, उसकी भाषा क्या होगी, वहां अभिवादन की भाषा क्या होगी, सांसदों के द्वारा कौन सी लैंग्वेज में बोली जाएगी। तो मैं बता दूं अनुच्छेद 120 कहता है, है ना, कि राज्यसभा हो या लोकसभा हो, कोई भी सांसद हिंदी या इंग्लिश में अभिवादन कर सकते हैं। और मैं यहां यह भी चर्चा कर दूं कि यदि कोई सांसद चाहता है कि सदन में कोई क्षेत्रीय भाषा के द्वारा, है ना, कोई क्षेत्रीय भाषा के द्वारा संबोधन किया जाए, क्षेत्रीय भाषा जैसे मगही हो, है ना, चाहे भोजपुरी हो या मैथिली हो या मणिपुरी हो, कुछ भी हो, कुछ भी हो, है ना, या तो कोई वैसे क्षेत्रीय भाषा हो, यदि करना चाहता हो तो लोकसभा के अध्यक्ष या राज्यसभा के सभापति को 10 दिन पूर्व, कितना दिन पूर्व, 10 दिन पूर्व उन्हें क्या किया जाता है, बताया जाता है कि मैं क्षेत्रीय भाषा का क्या करूंगा, अभिवादन करूंगा, क्षेत्रीय भाषा का उपयोग करूंगा। तो अनुच्छेद 120 कहता है संसद में, है ना, संसद के अभिवादन, है ना, सॉरी, नहीं है ना, संसद के संचालन में या संचालन में भाषा, है ना, भाषा की बात कही गई है। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से किसमें राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है, है ना। तो राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है, तो देख लिया जाए कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में, अध्यक्ष के निर्वाचन में, राष्ट्रपति के महाभियोग में, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हटाने में। तो मैं बता दूं, देखिए जब मुख्य न्यायाधीश को जब हटाया जाता है तो राष्ट्रपति तो नियुक्ति करते हैं, लेकिन राष्ट्रपति चाहेंगे कि हम उन्हें हटा दें तो नहीं हटा सकते हैं, क्योंकि इनके लिए भी क्या होता है, महाभियोग की प्रक्रिया लाई जाती है, राज्यसभा और लोकसभा से क्या किया जाएगा, पारित करवाया जाएगा। दूसरा है राष्ट्रपति के महाभियोग में, तो इसमें भी देखिए राज्यसभा भाग लेते हैं, इसमें भी राज्यसभा भाग लेते हैं, और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में भी क्या लेते हैं, राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं। लेकिन अध्यक्ष के निर्वाचन में अध्यक्ष कहाँ होता है, तो अध्यक्ष आपका लोकसभा में होता है। और लोकसभा में जब अध्यक्षों की जब चुनाव की जाती है तो मैं बता दूं कि लोकसभा के सदस्य उसमें क्या करते हैं, भाग लेते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर बी आपका ये स्टेटमेंट गलत है, लेकिन आपका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं कि राज्यसभा, है ना, पहला ऑप्शन से आप बता सकते हैं कि भंग नहीं हो सकता है, किसी भी सूरत में भंग नहीं करते हैं, चाहे जो हो जाए, बूंद पड़े चाहे पत्थर पड़े, कुछ भी हो जाए, है ना। राज्यसभा है क्या है, तो मैं बताया हूं कि राज्यसभा क्या है, अस्थाई सदन है, अस्थाई सदन है, इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है, आप बता सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर। और है ना, आज का अंतिम प्रश्न होंगे और राज्यसभा का अंतिम प्रश्न होंगे, और इससे यदि आप क्लास अच्छे तरीके से किए होंगे तो राज्यसभा से आने वाले सभी प्रश्न आप आसानी से बना सकते हैं, है ना। तो देखा जाए अंतिम प्रश्न, धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? तो मैंने बहुत बार चर्चा किया हूं कि बस और बस 14 दिन की बात होती है। तो इस तरह से आज का सेशन समाप्त हुआ और कल एक नए टॉपिक के साथ आप लोग के साथ मैं जुड़ूंगा। और इसी तरह, है ना, आप प्यार और आशीर्वाद देते रहिए और लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।